नमस्कार, अटेंशन में आपका स्वागत है और मैं हूं मनोज वर्मा। जी हां, अब एमपी में लाशों पर सियासत हो रही है। प्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर धीरे धीरे कमजोर पड़ती जा रही है। कोरोना से मरने वालों के आंकड़ों में भी कमी दर्ज की गई है, लेकिन प्रदेश में अब कोरोना से मरने वालों को लेकर राजनीति शुरू हो चुकी है। एक तरफ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ दावा कर रहे हैं कि प्रदेश में कोरोना ने लाखों लोगों की सांसें छीनी हैं और राज्य सरकार जानकारी छिपा रही है, तो बीजेपी की तरफ से गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कमलनाथ को जवाब दिया। साथ ही उन्होंने कमलनाथ को चुनौती दी और बात राजनीति से संन्यास तक जा पहुंची। लाशों पर सियासत पर चर्चा शुरू करें उसके पहले देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
मध्यप्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर तो थमती जा रही है, लेकिन दूसरी लहर के बीच अब लाशों पर सियासत शुरू हो गई है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने दावा किया है कि कोरोना से हो रही मौतों के आंकड़े शिवराज सरकार छिपा रही है। कमलनाथ का दावा है कि प्रदेश में मार्च-अप्रैल में शमशान और कब्रिस्तान में एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ तीस शवों में से एक लाख दो हजार दो शवों का कोविड प्रोटोकॉल के तहत अंतिम संस्कार किया गया। साथ ही कमलनाथ ने कहा कि सरकार को ये स्पष्ट करना चाहिए कि कोविड से प्रदेश में कितनी मौतें हुई हैं। साथ ही कमलनाथ ने बताया कि छिंदवाड़ा के एक गांव नूरा का उन्होंने दौरा किया था, जहां 10 दिन में 15 लोगों की मौत कोरोना से हुई। इसके बाद जब कलेक्ट्रेट से इसकी जानकारी ली तो बताया गया कि नूरा गांव में सिर्फ 2 मौतें हुई हैं। कमलनाथ ने यह भी कहा कि केंद्र सरकार ने 3 दिन पहले राज्य सरकारों से ब्लैक फंगस को महामारी घोषित करने के निर्देश दिए थे, लेकिन मध्य प्रदेश सरकार ने 600 से ज्यादा केस मिलने के बाद भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया, जबकि तमिलनाडु सहित 5 राज्य इस बीमारी को महामारी घोषित कर चुके हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि ब्लैक फंगस को आयुष्मान भारत योजना में भी शामिल नहीं किया गया है।
एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ तीन आंकड़े मार्च और अप्रैल में मध्यप्रदेश में आ, लाशें पहुंची। इसका 80% हम लें जो कोविड के कारण हुआ, इसका मतलब एक लाख दो हजार दो।
ये तो मैं घटा के बोल रहा हूं, ये डेढ़ लाख तक जा सकता है। खुलासा करें, गवर्नमेंट बताए। हमारे शमशान घाट का ये रिकॉर्ड है, शमशान घाट में पूरा रिकॉर्ड होता है। मैं गांव में गया था छिंदवाड़ा में दस दिन पहले, उस गांव में मैंने कहा क्या हाल है कि उनका पंद्रह लोग मर गए, और ये मैं रिकॉर्ड में कहना चाहता हूँ, पंद्रह लोग मर गए पिछले दस दिन में, पंद्रह लोग मरे हैं। उसके बाद मेरी मीटिंग कलेक्ट्रेट में थी, मैंने कलेक्ट्रेट से कहा जरा इस गांव का लिंगा गांव है, लिंगा गांव के मुझे आंकड़े बताओ। कहता दो लोग की मृत्यु हुई। ये ये हालत है। अब ब्लैक फंगस शुरू हो गया, आज अखबारों में पढ़ा कि व्हाइट फंगस आ रहा है, इसका कोई इलाज नहीं। आयुष्मान योजना में इसको अभी घोषित नहीं किया। पचास हजार, पचास हजार या पचास लाख रुपए लगते हैं इसकी वैक्सीन वैक्सीन के लिए, इसका क्या प्रबंध है?
पीसीसी अध्यक्ष कमलनाथ ने राज्य की बीजेपी सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए। तो इधर कमलनाथ और कांग्रेस को जवाब देने के लिए प्रदेश के गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा सामने आए। उन्होंने कहा कि कमलनाथ को लाशें गिनने की आदत है। उन्नीस सौ चौरासी के दंगे सबको पता है। शिवराज सरकार ने अनुग्रह राशि के लिए एक लाख रुपए की सहायता राशि को मंजूरी दी है, लेकिन कांग्रेस की सरकारें ऐसा नहीं कर पाईं तो वो बेवजह आरोप लगा रही हैं। साथ ही गृहमंत्री ने कहा कि यदि कमलनाथ के पास कोरोना से एक लाख से ज्यादा मौतों के प्रमाण हैं तो सौंपे, अन्यथा इस्तीफा दे। इतना ही नहीं, गृहमंत्री ने यह भी कह दिया कि यदि वो यानी कि कमलनाथ एक लाख से अधिक मौतों का प्रमाण देते हैं तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। साथ ही नरोत्तम मिश्रा ने राज्यपाल से आग्रह किया कि भय और भ्रम फैलाकर प्रदेश की छवि बिगाड़ रहे कमलनाथ पर राष्ट्रद्रोह का मुकदमा दर्ज करवाएं, क्योंकि संवैधानिक पद पर बैठे कमलनाथ गलत कर रहे हैं।
उन्होंने आज बिना प्रमाण के कह दिया कि एक लाख से ज्यादा लोग, एक लाख दो हजार दो लोग मध्यप्रदेश में कोरोना से मरे, वैसी संख्या डेढ़ लाख तक की होगी। एक संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति भ्रम फैलाए, झूठ बोले और लगातार झूठ पर झूठ बोले, ये चिंता की बात है और निंदा की भी बात है। कल्पना कर सकते हैं आप, एक का भी प्रमाण उनके पास है तो वो रखें, प्रमाण के साथ रखें। लाशें गिनवाई है, मैं मानता हूं कि चौरासी के दंगों से सिखों की जो लाशें उन्होंने गिनवाई थी, उसके बाद से उन्हें आदत होगी लाशें गिनने की। मैं मांग करता हूं गवर्नर से मध्यप्रदेश के कि इन पर एक सौ अट्ठासी के तहत मामला दर्ज करें जो भय फैला रहे हैं समाज के अंदर। ये जो भारत का अपमान कर रहे हैं, राष्ट्रद्रोह या इससे संबंधित जो मामला कमलनाथ पे बनता हो वो मामला लगाएं इस तरह के लोगों पर जो कि देश को और प्रदेश को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हिम्मत है कमलनाथ जी तो आप प्रमाण रखो या इस्तीफा दो, और आप प्रमाण रखोगे तो मैं इस्तीफा दूंगा।
कोरोना की दूसरी लहर में कोरोना से मरने वालों के परिवार को 1 लाख रुपए अनुग्रह राशि देने का ऐलान जैसे ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किया, इसके तुरंत बाद पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने आरोप लगाया कि सरकार कोरोना से हो रही मौतों के आंकड़े छिपाकर प्रदेश की जनता को गुमराह कर रही है। उन्होंने बताया कि मौतों के सही आंकड़े उन्होंने खुद अपने सोर्सेज से जुटाए हैं। गुरुवार को कांग्रेस विधायकों की वर्चुअल बैठक में कमलनाथ ने इसको लेकर जानकारी ली थी। उन्होंने कहा कि सरकार ये बताए कि कोरोना से ग्रामीण इलाकों में कितनी मौतें हुई हैं, इसे सार्वजनिक करें। हालाँकि नाथ के आरोपों पर बीजेपी का पलटवार भी सामने आया है, लेकिन सवाल यही है कि आखिर लाशों पर सियासत क्यों हो रही है और कमलनाथ के दावों में कितनी सच्चाई है। Bureau report, Anaadi TV.
दो दिन में ये तीसरा मौका है जब कमलनाथ ने इस प्रकार का विवादास्पद बयान दिया है। उमंग सिंघार के मामले में उन्होंने कहा था कि उनके पास हनी ट्रैप कांड की सीडी है। फिर किसान और गेहूँ खरीदी पर उन्होंने प्रदेश में आग लगाने की सलाह दी और अब ये आंकड़े साफ है कि कोरोना के कहर से जब प्रदेश उबरने की कोशिश कर रहा है तब नाथ को सियासत सूझ रही है। अब ये मामला कहाँ जाकर ठहरेगा, इस पर सबकी नज़र होगी। फिलहाल लाशों पर सियासत पर चर्चा के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है हमारे editor in chief Prakash Bhatnagar और ब्यूरो हेड ब्रजेश चौकसे। प्रकाश जी, दो चीज़, दो महीने की बात मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कही मार्च अप्रैल में कि लगभग डेढ़ लाख मौतें हैं। अगर साठ दिन में डेढ़ लाख मौतें यानी औसतन ढाई हज़ार मौतें रोज। वही कह रहे हैं कि आंकड़ा उन्होंने अधिकृत सोर्स से जुटाया और उनके विधायकों ने जानकारी दी। दूसरी बात, ये आंकड़ा उनको पता चल रहा है बीस दिन बाद, मई में बीसवें दिन वो बता रहे हैं कि मार्च अप्रैल में इतनी मौतें हुई हैं। दूसरी एक बात है, कल ही की जिस बैठक का जिक्र है उसी में एक विधायकों ने कहा था, छिंदवाड़ा मॉडल की बड़ी तारीफ की थी कि कैसे वो कोरोना से निपटे, और उसी छिंदवाड़ा मॉडल की पोल वही मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ खोल रहे हैं और वो ये बार बार कह रहे थे कि गांव में पंद्रह मौतें हुई है, सरकार ने दो मौतें बनाई है। तो आपको नहीं लग रहा ये थोड़ा सा ये जो समय है, राजनीति अपनी जगह है, लेकिन ये जो लाशों पर राजनीति हो रही है, क्योंकि ये सिलसिला उत्तर प्रदेश से शुरू हुआ है, दो हज़ार बाईस में चुनाव है, मध्यप्रदेश में तेईस में, लेकिन इस प्रकार के जो आंकड़ेबाजी की सियासत है तो सामने आकर ये बताना चाहिए कि आंकड़े कैसे आए उनके पास, कहाँ ये मौतें हुई, कौन वो लोग, और कम से कम वो पंद्रह लोग ही बता देते वो उस गांव के कि ये वो पंद्रह मौतें जिनकी कोरोना से मौत हुई और सरकारी रिकॉर्ड में ये वो दो लोग हैं जिनको बताया गया है कि इनकी मौतें हुई हैं।
देखिए, विरोध की राजनीति में भी मनोज तथ्यों की ज़रूरत होती है और मुझे लगता है कि कमलनाथ जो है तथ्यहीन बातें करके एक औपचारिकता पूरी कर रहे हैं विरोध की।
आ, लगातार अब वो हमने देख रहे हैं कि अखबारों के अंदर एक स्पेशल कॉलम छप रहा है कि किस शमशान घाट के अंदर कितनी मौतें हुई।
बिल्कुल।
सरकारी आंकड़े जो भी जारी हो रहे हैं उससे हटके तो ये तो मान रहे हैं हम कि सरकार वास्तविक आंकड़े नहीं बता रही है या सरकार के पास वो वास्तविक आंकड़े नहीं पहुंच रहे हैं, जो भी है।
कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है,
हाँ, लेकिन अखबारों के अंदर रोज आ रहा है। अगर मान लीजिए भोपाल की हम बात कर रहे हैं अकेले, तो भोपाल के अंदर हमें रोज़ पता पड़ रहा है कि शमशान घाट में कोविड प्रोटोकॉल से कितने दाह संस्कार हुए।
अंतिम संस्कार हुए या, या दफन किए गए,
और आ, और एक अखबार ने तो अपने पूरे प्रदेश के संवाददाताओं के जरिए पूरे प्रदेश के अंदर शमशान घाटों के मार्च और अप्रैल के आंकड़े लेके बताया कि मध्यप्रदेश में छब्बीस हज़ार से ज़्यादा मौतें हुई। तो ये अखबार था और उसने वास्तविकता रखी, लेकिन तथ्यों के साथ रखी, अपने संवाददाताओं से शमशान घाटों की रिपोर्ट्स बुलवा के वहाँ पे जो कोविड प्रोटोकॉल में निधन हुए उनको सामने रखा।
वो तब भी छब्बीस हजार और डेढ़ लाख एक बड़ा, बिल्कुल,
तब भी वो हो रहा था छब्बीस हज़ार। अब कमलनाथ कह रहे हैं कि एक लाख से ज़्यादा, फिर वो अपनी ही बात को काट के उसे डेढ़ लाख भी बोल रहे हैं। तो कमलनाथ तो मुझे लगता है कि कंफ्यूज है, वो अब इस समय विरोध की राजनीति कर रहे हैं।
और फिर ये भी बिल्कुल
कल वो ये कह रहे थे कि वो कांग्रेस के विधायकों को ये करना चाहिए। जब सारी चीज़ें अब संभलती जा रही है तब उनकी जो है नींद खुल रही है।
बिल्कुल।
जब भयावह स्थिति थी, जब संसाधन कम पड़ रहे थे, जब अस्पतालों में जगह नहीं मिल रही थी, एम्बुलेंस कम पड़ रही थी, तब कमलनाथ नहीं जागे। या अगर सरकार तीसरी लहर से निपटने के लिए अक्षम साबित हुई या सरकार देर से जागी, तो कांग्रेस भी सरकार में लंबे समय तक रह चुकी है, अभी विपक्ष में तो रहने के उसके मौके बहुत कम है।
वो, लेकिन वो भी जाग जाते तो शायद सरकार ही नहीं जाती, क्योंकि जब वो विधायक उड़ गए,
निश्चित तौर पे वो सरकार को जगाने का काम उन्हें करना चाहिए था।
बिल्कुल,
विपक्ष में रहते हुए सरकार को जगाने का काम उन्हें करना चाहिए था कि सरकार जागृत रहो, दूसरी लहर आ सकती है। लेकिन अब तो सरकार ने सबक ले लिया और तीसरी लहर की भी तैयारी कर रही है।
लेकिन कमलनाथ भी जागृत रहते तो शायद अभी मुख्यमंत्री रहते।
हाँ, निश्चित तौर पे कि वो उनका, उन्हें ये पता नहीं चला कि उनकी सरकार कैसे गिर रही है। तो आप इससे अंदाज लगाओ कि वो, मुझे लगता है कि वो देर से जो जागने की आदत है वो ही एक कारण है। आ, निश्चित तौर पे एक लाख मौतें भी हो सकती है, क्योंकि सारे शमशानों के आंकड़े नहीं है, बहुत सारे लोग मरे हैं, हमने अपने आसपास देख रहे हैं।
बिल्कुल।
लेकिन अगर नेता प्रतिपक्ष बात कर रहे हैं तो उनकी बात में तथ्य होना चाहिए।
बिल्कुल।
जब अब अगर एक अखबार अपनी रिपोर्टिंग के अंदर तथ्यों के साथ अपने संवाददाताओं के साथ प्रमाण सहित बता रहा है तो हम उस पर भरोसा कर सकते हैं। अब आपने तो कह दिया कि दो लाख मरे, एक लाख मरे, डेढ़ लाख मरे, what is this?
और एक चीज और वो कह रहे हैं कि ये तो मैं फिर भी कम करके बता रहा हूँ, जैसे कोई घट तोली,
हाँ, ये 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 क्या किस पे एहसान कर रहे हैं? या फिर वो सरकार में रहने का जो उनका वो था कि वो भी वही काम कर रहे हैं जो विपक्ष में भी वही काम कर रहे हैं जो सरकार में रहते हुए सरकार कर रही है।
बिल्कुल।
कि सरकार अगर आंकड़े कम कर रही तो कमलनाथ सरकार से बाहर होके भी अपनी आदत नहीं भुला पा रहे और वो कह रहे हैं कि मैं ये कम करके बता रहा हूँ। भाई किस पे एहसान कर रहे हो?
और क्यों कम कर रहे हो?
तो क्यों कम कर रहे हो?
बिल्कुल।
तो असल में वो सिर्फ एक अनुमानित आंकड़ा उन्होंने बता दिया। उन्होंने अपने विधायकों से पूछा होगा, विधायकों ने जो भी समझ में आया, कांग्रेस के विधायक कितने सक्रिय रहे, कितने सक्रिय है इस दौर में, ये हम देख रहे हैं।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि ऐसा ही कुछ आंकड़े कमलनाथ के पास आए हैं और वही सोर्स से उन्होंने उन आंकड़ों को सार्वजनिक कर दिया है।
बिल्कुल ब्रजेश जी, और जो गृह मंत्री का भी बयान आया, उन्होंने राज्यपाल से कहा कि संवैधानिक पद पर बैठे आप एफ I R कराइए, ये काम तो गृह मंत्री भी करा सकते थे। लेकिन एक बड़ी चुनौती है कि राजनीति छोड़ने की जो बात हुई है, क्योंकि अभी तक कांग्रेस की ओर से उस पर पलटवार नहीं आया, वरना तो छोटी-छोटी बातों पे उनकी तरफ से रिएक्शन आ ही जाता है। यानी उनको भी लग रहा है कि कहीं ना कहीं या आपको लग रहा है कमलनाथ ने कहीं चूक कर दी, या जो आंकड़ों का जो उलटफेर में जो मास्टरी करने की कोशिश की है उसमें वो कहीं मात खाते नजर आ रहे हैं। और दूसरी एक और बात है कि जिस प्रकार से जो आंकड़ेबाजी हो रही है और जो बात बताने की कोशिश हो रही है, तो ठीक है, अगर आप ये भी कह देते कि ये लिस्ट है कम से कम उतने सारे नहीं, उसके दस फीसदी नाम भी आप दे देते और ये कह देते कि मुख्यमंत्री जी इनको भी आप उन लोगों में शामिल कर लीजिए जिनको एक लाख रुपए देने की आपने बात की, तब भी लगता कि शायद आप जनता की मदद करने के इच्छुक है, राजनीति के नहीं।
देखिए मनोज जी, सही तो ये होता है कि कमलनाथ जी छिंदवाड़ा के ही आंकड़े पेश कर देते, क्योंकि छिंदवाड़ा में उनका नेटवर्क बहुत तगड़ा है, ब्लॉक अध्यक्ष से लेकर तमाम कार्यकर्ता उनके, वो चाह हाँ चाहते तो वो एक एक गाँव से एक एक गाँव से रिपोर्ट मंगा सकते थे, उनके पूरे गाँव तक नेटवर्क है।
और शायद छिंदवाड़ा में ही तगड़ा है।
उन पंद्रह जो मौतें हुई एक गाँव की, वो तो आंकड़े उनके पास खुद ही गए थे तो उपलब्ध करा सकते थे। मैं फला गाँव में गया था, ये पंद्रह लोगों की मौत हुई थी और सरकार दो बता रही है या कलेक्टर दो बता।
और एक चीज़ तो पता लग, और एक चीज़ पता लगी, कम से कम वो एक गांव में तो गए।
<laughs> एक गाँव में तो गए, ये तो पता लगी, कांग्रेस के विधायक तो बाकी किन गाँवों में गए हैं ये पता ही नहीं चला। अब कांग्रेस कह रही है कि सब एंबुलेंस दे दें, जब एंबुलेंस की जरूरत थी तब विधायक घर में बैठे हुए थे और एंबुलेंस नहीं दे रहे थे। हमने देखा है प्रदर्शन जरूर किया है, विरोध जरूर किया है कांग्रेस के विधायकों ने, लेकिन वैसा सहयोगात्मक रवैया नहीं अपनाया। रही बात अब कि ये चैलेंज स्वीकार करने की या चैलेंज देने की नरोत्तम मिश्रा की कि मैं राजनीति छोड़ दूंगा नहीं तो आप छोड़ दीजिए, तो मनोज जी मुझे लगता है कि इसका पलटवार इसलिए नहीं आया कि उनको खुद भरोसा नहीं है।
बिल्कुल।
एक आंकड़ेबाजी वो पेश कर गए जल्दबाजी में, हो सकता है कांग्रेस का पूरा संगठन है मध्य प्रदेश में, सबसे पुरानी दल है वो, मध्य प्रदेश के हर गांव में कांग्रेस का कार्यकर्ता मिलेगा आपको, ब्लॉक अध्यक्ष मिलेगा, वो सबसे तमाम संगठन से एक लेटर जाता, सबसे रिपोर्ट मांगते कि आपके गांव में कितनी मौतें हुई हैं, कोविड से कितनी हुई हैं इतने दो महीनों में। तो मुझे लगता है कि पंद्रह दिन में ये पूरी जानकारी कांग्रेस के पास आ जाती। जिस तरह से कॉल सेंटर उनने किसानों के लिए खोला था, दो कार्यकर्ता बिठा देते, वो फोन पर नोट करते, इसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस लेना चाहिए थी कमलनाथ जी को और तबाह बताना चाहिए था कि ये अधिकृत आंकड़े हैं, हमारे कार्यकर्ताओं ने दिए, ये नाम है, अब सरकार जवाब दे।
बिल्कुल।
यदि उनको पलटवार भी करना है तो यदि वो आंकड़ों की पुष्टि करना, लोगों को भरोसा हो, जैसे अखबार वाले दे रहे हैं, मीडिया दिखा रहा है कि शमशान घाट में कितनी मौतें हुई।
लेकिन जो आप बात कह रहे हैं वो ऐसे आंकड़े की पेन ड्राइव हमने देखा, उन्होंने पिछले साल भी सौंपी थी, उस उसको हमने भी उसका रियल टाइम चेक हमने किया था और उन किसानों तक हम पहुंच गए थे।
किसान, किसानों की कर्ज माफी पे
पूरे प्रदेश के तमाम सारे किसानों के पास और ये बताया था कि किसका कितना कर्ज माफ हुआ, वो किस गांव में रहता है, किस ज़िले में रहता है, उस पर कौन सी बैंक का कर्जा था, उसका मोबाइल नंबर क्या है और वो क्या कह रहा है, ऑन स्क्रीन हमने बताया था। तो शायद अगर इसके दस परसेंट मेहनत भी कांग्रेस ही कर लेते तो बेहतर नतीजा दे पाते।
निश्चित तौर पर मनोज जी बेहतर नतीजे दे पाते, लेकिन हमने उन आंकड़ों में भी देखा कि सरकार की आंकड़ेबाजी क्या मायने रखती है। सरकार ने तो विधानसभा में 1 लाख और बढ़ाकर बता दिए थे, तो कांग्रेस जो आरोप लगा रही है, सरकारी जो आंकड़े होते हैं, जैसे प्रकाश जी ने भी बताया कि आंकड़ों में सत्यता तो नहीं है, ये तो हम भी स्वीकार करते हैं, आप भी स्वीकार करते हो और दर्शक भी स्वीकार करते हैं कि सरकार जो मौतों का आंकड़े बता रही है या जो उसके आंकड़े हैं उपलब्ध हो रहे हैं उसके पास, उनमें उतनी सच्चाई नहीं है।
बिल्कुल,
तो मीडिया ने जो आंकड़े बताए हैं उन पर लोग भरोसा करते हैं, लेकिन उसमें भी जमीन आसमान का अंतर है। यदि कमलनाथ जी
क्योंकि एक कारण ये भी हो सकता है, हम जो देख रहे हैं कि जो सरकार के पास एक बहाना हो सकता है कि कोरोना ठीक हो गया लेकिन हार्ट अटैक से मौत हो गई है, कोरोना ठीक हो गया ब्लैक फंगस से मौत हो गई है, कोरोना ठीक हो गया किसी और बीमारी से मौत हो गई है।
मनोज जी, ये तो साबित कोई कर ही नहीं पाएगा। जो ग्रामीण क्षेत्रों की जिनकी बात कमलनाथ जी भी कर रहे हैं, वहाँ पे न कोई टेस्ट हुआ, न किसी का एक पता है कि भाई कोरोना से मौत हुई है, वहाँ बुखार आया, हार्ट अटैक आया। जो कोरोना से भी मौतें हो रही हैं उनमें भी बाद में हार्ट अटैक से आ रही हैं, तो हम तो कहीं लिखा ही नहीं आ रहा है ना कि कोरोना से मौत हुई। उनकी प्रोटोकॉल के तहत भी अंतिम संस्कार नहीं हो रहा, दाह संस्कार नहीं हो रहा, क्योंकि वो कोरोना के बाद यदि दूसरे उनमें ब्लैक फंगस से किसी की मौत हो रही है या किसी को हार्ट अटैक से आ रही है तो उसमें कोरोना नहीं लिखा है कहीं पर।
बिल्कुल।
तो अन्य बीमारियों से जो साइड इफेक्ट से मौत हो रही है तो उसके आंकड़े भी एक अलग हैं। लेकिन मैं तो तमाम आंकड़ों की भी हम बात करें यदि कमलनाथ जी के, कि पूरे भी आंकड़े ले आए वो कितने लोगों की मौत हुई है और इतने सामान्य हुए, एक अंदाजा तो आएगा पूरा।
बिल्कुल।
जिस तरह से हम कह रहे हैं कि कोविड से इतने लोगों का अंतिम संस्कार हो कोविड गाइडलाइन के तहत और बिना कोविड गाइडलाइन के तहत, एक
लेकिन हाँ, मतलब ये कह सकते हैं कम से कम सच ना सही लेकिन सच के आसपास तो रहो।
सच ना सच के करीब तो हो थोड़ा, आपको जो लोगों को भरोसा तो हो, वैसे ही भरोसा खोते जा रहा हो आप इस तरह के आरोप लगाकर। रही बात के जैसे नरोत्तम जी कह रहे हैं राज्यपाल से, तो कानून व्यवस्था उनके हाथ में, यदि वो भ्रमक ऐसा प्रचार कर रहे हैं, लोगों में भ्रम पैदा कर रहे हैं या लोगों में दहशत पैदा कर रहे हैं, तो पुलिस एफआईआर दर्ज कर सकती है। हमने दिल्ली में देखा है कि ऐसे पोस्टर लगे हैं नरेंद्र मोदी के बारे में, तो विदिशा में देखा है विधायक के खिलाफ, तो राज्यपाल से कहने के मतलब वो भी आप बच के निकलने की कोशिश
हमने विदिशा में देखा विधायक के खिलाफ एफआईआर हुई है।
वो संवैधानिक पद का जिक्र कर रहे थे
कर रहा हो।
बिल्कुल।
नरोत्तम जी के नेता प्रतिपक्ष हैं, नेता प्रतिपक्ष को कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है, तो उसके लिए राज्यपाल से अनुमति लेने की बात इसलिए शायद वो कर रहे थे।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है, लेकिन अगर कोई अपराध हो रहा है तो वो तो पुलिस विभाग कार्रवाई कर सकता है।
बिल्कुल, और कम से कम वो उनके एक उदाहरण पश्चिम बंगाल का उनके सामने ही है।
हाँ, पश्चिम बंगाल के अंदर हुआ है।
एक और चीज़ है प्रकाश जी कि अचानक से अगर 24 घंटे के घटनाक्रम पे अगर हम नज़र डालें, वो पहले सीडी को लेकर ब्लैकमेल करते हैं कि आप हमारे विधायक के खिलाफ एक्शन कर रहे हैं, हमारे पास सीडी है हनी ट्रैप की, लेकिन वो उसमें क्या नाम वो कहते हैं हम पत्रकारों ने मुझे दी, जो सबको पता वो मेरे पास भी है।
फिर वो जब विधायकों से बात करते हैं तो वो वीडियो हमने भी दिखाया हमारे दर्शकों को आज सुबह से कि वो कह रहे हैं कि किसान आंदोलन में आग लगाई है, ये बताइए कि सरकार किसानों का भला नहीं कर रही है, वो हरियाणा पंजाब के किसानों से गेहूं खरीद रही है और अब ये लाशों पर जो बातचीत हो रही है, तो आपको लग रहा है कि क्या कुछ ब्लैकमेल करने की कोशिश है ये सरकार को, या कुछ ऐसा है जिससे वो घबराए हुए हैं और सरकार को चेतावनी देने की मुद्रा में है कि आपने अगर हमारे साथ ऐसा कुछ किया तो ठीक नहीं रहेगा, या वो किसको मैसेज देना चाह रहे हैं, सरकार को या अपने विधायकों को या दिल्ली दरबार को?
देखो, सरकार, मनोज, सरकार को ब्लैकमेल करने के लिए तो उनके पास कुछ नहीं है, और जब उनके पास था, अगर जो हनी ट्रैप कांड कमलनाथ के मुख्यमंत्री रहते हुए उजागर हुआ, तो निश्चित तौर पे उस समय कमलनाथ को मुख्यमंत्री बने हुए चार दिन हुए थे, मतलब दो चार महीने का समय हुआ था और कमलनाथ मुख्यमंत्री बने थे।
क्योंकि बहुत कंफ्यूज वो दिख रहे हैं। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये जो घटनाक्रम थे ये तो पंद्रह साल की बीजेपी सरकार के थे, उसमें जो अफसर थे इन्वॉल्व, किसी पॉलिटिशियन के ज़्यादा नाम आए नहीं उसके अंदर, कुछ अफसरों के नाम आए और वो भी सब दबदबा गए, क्या हुआ क्या नहीं हुआ कोई पता नहीं है, लेकिन वो महिलाएं आज भी जेल में हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और वो महिलाएं आज इसीलिए जेल में हैं कि जो इज्जतदार चेहरे थे, लेकिन जिनके चेहरे पे गंदगी बज बजा रही थी उनकी इज्जत बची रहे, इसलिए वो महिलाएं आज भी जेल में। कोई इतना बड़ा जुर्म तो उनने नहीं किया कि उनकी जमानत नहीं हो सके।
और कोरोना काल में, बिल्कुल, और कोरोना काल में संगीन अपराधियों तक को पेरोल मिल गया दो दो बार, लेकिन वो बाहर नहीं।
और दूसरी बात, पेरोल मिल गया लेकिन उन महिलाओं को पेरोल नहीं मिला, क्योंकि उनसे अभी भी पूरी सरकार में बैठे हुए कई सारे रसूखदार आज भी, चाहे वो कांग्रेस की सरकार थी तब, चाहे वो बीजेपी की सरकार है तब, डरे हुए हैं। तो निश्चित तौर पे ये एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो इज्जतदारों को बचाने के लिए, जैसे मान लीजिए अब शिवराज सिंह चौहान तो बड़े संवेदनशील व्यक्ति हैं, मुख्यमंत्री, उनका इस मामले में तर्क ये है कि अगर इस मामले में कुछ होता है तो कई सारे परिवार जो है बर्बाद हो जाएंगे, उनकी सोच ऐसी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ठीक है, कमलनाथ की सोच ऐसी नहीं थी, लेकिन कमलनाथ ने भी कुछ नहीं किया। कमलनाथ ने बल्कि कमलनाथ के समय में जो सर्वाधिक शीर्ष पद पे जो सरकारी अफसर थे उनके कारण कई सारी चीज़ें सामने आई थी,
लेकिन उन्होंने एक काम किया कि कुछ लोगों को बचाने के लिए इंदौर में बुलडोजर चल गए,
बुलडोजर चला दिए। तो मुझे लगता है कि जो कुछ भी घटनाक्रम हुए वो इस तरह के हैं कि जो सरकार में बैठे जो खास करके ब्यूरोक्रेसी है, क्योंकि पॉलिटिशियंस के बहुत सारे नाम सामने नहीं आए, लेकिन अगर आप ब्लैकमेल करने की बात कर रहे हो तो अगर उस समय कमलनाथ के पास कुछ होता तो वो सरकार गिरते समय भी लोगों को ब्लैकमेल कर लेते, लेकिन ऐसा नहीं कर पाए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसका मतलब केवल कोरी धमकियां हैं, तो उसमें ज़्यादातर इन्वॉल्व अफसरशाही है।
या जिस विधायक का नाम आया, जिन विधायक का नाम आया उनने भी आखिरी समय तक अंदर बाहर होते रहे, लेकिन समर्थन नहीं दिया।
हाँ, और मुझे लगता है कि उसके अंदर जो सर्वाधिक जो इन्वॉल्व है वो अफसरशाही है जिसने लाभ पहुंचाया।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि ये तो एक ऐसा घटनाक्रम है जिसका वाकई में एक एक परत उधड़नी चाहिए। भले हो सकता है दस बीस लोग आत्महत्या कर लें, लेकिन क्योंकि इन्होंने महत्वपूर्ण पद पे बैठते हुए जनता के साथ धोखा किया है, इन्होंने अपनी जेब का पैसा ब्लैकमेल में नहीं दिया है, इन्होंने सरकार का पैसा ब्लैकमेल में दिया है, इन्होंने भ्रष्टाचार से कमाया हुआ पैसा ब्लैकमेल में दिया है, तो इन्हें किस कारण से छोड़ देना चाहिए?
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल जाहिर तौर से अगर बिल्कुल।
ऐसे हर चेहरे को सार्वजनिक करना चाहिए ताकि कोई दूसरा ऐसी हिम्मत ना करे।
बिल्कुल। ब्रजेश जी, हिम्मत ना करें। एक और चीज़ है कि किसानों की भी बात हो रही है इस जो पूरा जो सियासी घटनाक्रम चल रहा है, और चूंकि ग्रामीण इलाकों में ये कोरोना की बात हो रही है तो जाहिर तौर पे किसान भी बड़ी संख्या में प्रभावित है। किसानों आंदोलन को हवा देने की बात भी हो रही है, तो आपको लग रहा है काठ की हांडी बार बार चढ़ेगी, क्योंकि किसान कर्ज माफ़ी में आपने धोखा दिया है। आपने जब कहा किसानों का कर्जा माफ़ होगा, उसके सारे आप सत्ता पे आ गए। एक मौका था आपके पास जब खादों के दाम महंगे थे, जिसको हमने भी पहल की, वो मौका आप भुना नहीं पाए। और अब डीजल पेट्रोल एक ऐसा मौका था जिससे बहुसंख्यक जनता को आप साथ में जोड़ सकते थे, लेकिन उस पर आप चुप हो। तो जाहिर सी बात है, या तो आपको मुद्दों की समझ नहीं है, या आप जानबूझ के ऐसे मुद्दों से बचना चाहते हैं जिसमें आपको जनता के बीच जाना पड़े। आप फेस सेविंग करना चाह रहे हैं, जो गोरिल्ला प्रणाली होती है, हमला करो छुप जाओ, हमला करो छुप जाओ, सामने मत आओ।
मुझे लगता है मनोज जी, जब तक वह कांग्रेस के नेता जागते हैं तब तक वो मुद्दा खत्म हो चुका होता है। हमने देखा है कि यदि खाद के दाम बढ़े, कांग्रेस नेता घरों में थे, हमने इसकी पहल की, सबसे सामने लाए कि किस तरह से खाद के दाम बढ़े, तो हमने नेताओं से बात की थी इसी मंच पर, उन्होंने कहा था कि हम आंदोलन करेंगे लेकिन कोरोना के बाद।
बिल्कुल।
जब वो जागे तब तक केंद्र सरकार वो दाम वापस ले चुकी थी और सब्सिडी बढ़ा चुकी थी।
जब तक जब तक किसान खाद खाद डाल चुका होता, बीज डाल चुका होता, फसल काटने जाता, तब वो आंदोलन करते हैं।
किस हाँ बिल्कुल, मुझे लगता है कि पक्ष का और विपक्ष का दायित्व भी भाजपा ही निभा लेती है। यदि वहाँ पे आपने उन्हें दाम बढ़े तो भाजपा से ही आवाज़ उठने लगी थी और मांग होने लगी थी कि इसके दाम को कम किए जाए, सब्सिडी बढ़ाई जाए, केंद्र सरकार ने वो स्वीकार किया। जबकि ये श्रेय ले सकती थी कांग्रेस, यदि समय पर ये मुद्दा उठाती किसानों का तो वो इसको श्रेय ले लेती कि दाम बाद में कम हुए, कांग्रेस के दबाव में हुए, विपक्ष के दबाव में हुए। लेकिन हम देखते हैं कि हमेशा वो इस मामले में फिसड्डी साबित हो जाती है।
बिल्कुल।
कांग्रेस मध्य प्रदेश में किसानों के आंदोलन में आग लगाने की बात भले ही कर रही हो मनोज जी, ये पहली बार नहीं कर रही हो। आप देखिए, जब दिल्ली में आंदोलन चल रहा था तो किसानों को यहाँ भी भड़काने की कांग्रेस ने और अन्य दलों ने कोशिश की। टिकैत तक यहाँ आए, दिग्विजय सिंह ने एक वो बिना राजनीतिक गैर राजनीतिक पंचायतें की, लेकिन किसान समझदार हो गया, किसान पहले धोखा खा चुका है कांग्रेस से।
बिल्कुल।
कर्ज माफी के मामले में वो पंद्रह माह की सरकार वो देख चुका है, तो किसान मुझे नहीं लगता है कि अब भरोसा करेगा उतनी जल्दी कि उनके भड़कावे में आए, और उसको लग रहा है कि आज की तारीख में उसके पास कोई दिक्कत नहीं है। यदि दाम बढ़े थे खाद के, कम हो गए हैं, यदि खरीदारी सही से चल रही है, सब्सिडी मिल रही है उसको, और जो सम्मान निधि मिल रही है, तो वो जब तुलना करेगा कांग्रेस ने हमें क्या दिया और भाजपा ने हमें क्या दिया, और हमारी बात सुनी जा रही है, सबसे बड़ी बात। यदि आज ओला पाला गिरता है तो मुख्यमंत्री पहुंच जाते हैं।
बिल्कुल
वो पंद्रह माह में भी ये संकट आया था किसानों पे, लेकिन किसी ने सुध नहीं ली। तो किसान मुझे नहीं लगता है कि किसी के कहने पर कि जाइए आग लगाइए भड़काइए, आग लगाने से तात्पर्य है कि किसानों को भड़काइए। तो किसान मध्य प्रदेश का समझदार है, वो पहले भी अपनी समझदारी जाहिर कर चुका है।
बिल्कुल बिल्कुल
एक बार बहकावे में हो सकता है कि वो लालच में आ गया हो, उसका दो लाख का कर्ज माफी हो जाएगा, तो उसने जब अट्ठाईस उपचुनाव हुए तब उसने साबित कर दिया कि वो गलती हुई थी, उसको सुधार लिया।
और आप इसका एक बड़ा उदाहरण देखिए, मंदसौर में जहाँ किसान गोलीकांड हुआ, अब आज ये कह रहे कि किसानों में बीच में आग लगाए और किसानों को भड़काए, तो जितना बड़ा किसान आंदोलन हुआ था वहाँ की सातों विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती मनोज।
जी। और एक भी वह मुश्किल जीते थे हरदीप सिंह डंग।
पूरे आठों जो संसदीय एक सीट आठ में से सात जो है भारतीय जनता पार्टी जीती थी,
भाजपा।
जी जी बिल्कुल
जहाँ किसान आंदोलन हुआ था, जहाँ किसान गोलीकांड हुआ था, जहाँ कांग्रेस ने भरपूर कोशिश की थी, जहाँ पे राहुल गांधी ने कर्ज माफी का पहली बार वादा किया था।
बिल्कुल।
तो कांग्रेस सक्षम कितनी है लोगों को जगाने में, ये उसका एक बड़ा उदाहरण है।
सबसे बड़ी बात तो यह कि पहले वो जाग जाए फिर लोगों को जगाने की कोशिश करें, यही उम्मीद की जाना चाहिए।
सबसे।
चलिए, बहुत दोनों का बहुत दोनों का बहुत शुक्रिया इस विश्लेषण के लिए। तो निश्चित तौर पर कांग्रेस को भी समझना होगा कि जनता का भरोसा तो आप वैसे ही खोते जा रहे हैं, और जो थोड़ा बहुत भरोसा जगा है जो आपके नाम में छुपा है या लोगों को लगता है कि एक, एक बड़ा राजनीति में आप चेहरा हैं, चार दशक का अनुभव है, तो वो अनुभव ज़मीन पर दिखना चाहिए और ये लगना चाहिए कि आप वाकई में जनता के साथ खड़े हैं, जनता के साथ संकट के समय उनका कंधे से कंधा मिलाकर आप साथ देने वाले हैं या पूरा प्रयास कर रहे हैं या एक विपक्ष के नाते आप सरकार को घेर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ होता नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि मुद्दे आप वो उठा रहे हैं जिसमें आपको सियासत सूझ रही है, उनसे किसी आम आदमी का भला हो ऐसा होता अभी तक नज़र नहीं आ रहा है। क्योंकि हनी ट्रैप की आप बात कर रहे हैं तो आप एक विधायक को बचाने की बात कर रहे हैं, आप लाशों की बात कर रहे हैं, मौतों की बात कर रहे हैं, तो आप सरकार को घेरने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन वो एक लिस्ट लेकर आते बेहतर होता आप अगर आपके सोर्स इतने अच्छे हैं और बताते कि सरकार, श्रीमान मुख्यमंत्री जी, ये वो लोग हैं जिनको आपको एक एक लाख रुपया देना चाहिए जिन्होंने अपने खोए हैं। या आपको किसानों की वाकई चिंता थी तो आप सड़क पर उतरते, डीजल के दामों में कटौती की बात करते, आप पहले जागते कि खाद के दामों में कमी हो, सब्सिडी बढ़ाई जाए, लेकिन जब लकीर जब निकल जाती है, आप सांप निकल जाता, तब आप लकीर पीटते नजर आते हैं। और शायद यही कारण है कि जनता लगातार कांग्रेस को पीटती नजर आ रही है, और अगर यही हालात रहे तो कांग्रेस को अपने मध्य प्रदेश में कम से कम अपने सियासी भविष्य के बारे में फिर से विचार करना पड़ेगा। अटेंशन में आज इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए Anaadi TV. नमस्कार।